विद्युत तथा परिपथ। हम विद्युत का उपयोग अपने बहुत से कार्यों को आसान बनाने के लिए करते हैं। उदाहरण के लिए हम विद्युत का उपयोग कुएँ से पंप द्वारा जल बाहर निकालने अथवा ज़मीन की सतह से जल को छत पर रखी हुई टंकी में पहुँचाने के लिए करते हैं। अन्य कौन कौन से कार्य हैं जिनके लिए आप विद्युत का उपयोग करते हैं? उनमें से कुछ को सूचीबद्ध कर अपनी नोटबुक में लिखिए। क्या आपको सूची में प्रकाश के लिए विद्युत का उपयोग सम्मिलित है? सूरज छिपने के बाद भी विद्युत हमारे घरों, सड़कों सड़कों, दफ्तरों तथा फैक्ट्रियों को प्रकाशित करती है। यह रात में लगातार काम करने में हमारी सहायता करती है। विद्युत हमें बिजली घर से प्राप्त होती है, फिर भी वस्तु, फिर भी विद्युत की आपूर्ति ठप हो जाती है, ठप हो सकती है या कई स्थानों पर अनुपलब्ध हो सकती है। ऐसी स्थिति में प्रकाश के लिए टॉर्च का उपयोग करते हैं। टॉर्च में एक बल्ब होता है, जब इसका स्विच दबाते हैं तब यह प्रकाश देने लगते हैं। तो टॉर्च को विद्युत कहाँ से मिलती है? विद्युत सेल। टॉर्च के बल्ब को विद्युत विद्युत सेल से मिलती है। विद्युत सेल का उपयोग विद्युत स्रोत के रूप में अलार्म, घड़ी, कलाई घड़ी, रेडियो, कैमरा तथा अन्य युक्तियाँ में किया जाता है। क्या आपने कभी विद्युत सेल को ध्यानपूर्वक देखा है? आपने यह देखा होगा कि इसकी एक ओर धातु की टोपी तथा दूसरी ओर धातु की डिस्क होती है, चक्री होती है। क्या आपने विद्युत सेल के ऊपर एक धन चिन्ह प्लस अथवा एक ऋण चिन्ह माइनस देखा है? विद्युत सेल में धातु की टोपी धनात्मक सिरा तथा धातु की डिस्क ऋणात्मक सिरा कहलाता है। सभी धातु, सभी विद्युत सेलों में दो सिरे होते हैं, जिनमें एक धनात्मक टर्मिनल सिरा तथा दूसरा ऋणात्मक होता है। विद्युत सेल में, विद्युत सेल में संचित रासायनिक पदार्थों से सेल विद्युत उत्पन्न होता है। जब विद्युत सेल में संचित रासायनिक पदार्थ इस्तेमाल कर लिया जाता है तब विद्युत सेल विद्युत पैदा करना बंद कर देता है। तब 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 उस विद्युत सेल को एक नया विद्युत सेल से बदलना पड़ता है। टॉर्च के बल्ब में कांच का एक बाहरी आवरण धातु की सतह पर चिपका होता है। बल्ब के कांच के आवरण के अंदर क्या होता है? चेतावनी, आपने विद्युत खंभों, विद्युत उपकेंद्रों तथा अन्य स्थानों पर इस प्रकार का चिन्ह देखा होगा। यह दर्शाता है कि विद्युत का उपयोग उचित रूप से ना किया जाए तो यह अत्यंत खतरनाक हो सकती है। यदि विद्युत तथा विद्युत युक्तियों को अवसादी अवसाधानी पूर्वक बरता जाए तो यह गंभीर चोट अथवा मृत्यु तक का कारण बन सकती है। अतः आपको कभी भी विद्युत के तारों तथा सॉकेट आदि से प्रयोग करने का प्रयत्न नहीं करना चाहिए। यह भी याद रखिए कि शुभाद्र शुभाद्र जनित्र पोर्टेबल जनरेटर द्वारा उत्पन्न विद्युत भी इतनी ही खतरनाक है। विद्युत संबंधित सभी क्रियाकलाप एक्टिविटियों के लिए केवल साधारण बैटरी बैटरी का ही उपयोग करना चाहिए।
एक्सपेरिमेंट वन, एक टॉर्च लीजिए तथा इसके बल्ब के भीतर देखिए। आप अपने अध्यापक की सहायता से इस बल्ब को टॉर्च से बाहर भी निकाल सकते हैं। आप क्या देखते हैं? क्या आप कांच के बल्ब के मध्य एक पतला तार देखते हैं? आप टॉर्च का स्विच दबाइए तथा देखिए कि बल्ब का कौन सा भाग दीप्त है। प्रकाश उत्सर्जित करने वाले पतले तार को बल्ब का तंतु कहते हैं। यह तंतु दो मोटे तारों के बीच लगा होता है। चित्र में दर्शाया गया है। ये मोटे तार तंतु को आधार प्रदान करते हैं। इन मोटे तारों, इन मोटे तारों में से एक मोटा तार बल्ब की सतह पर धातु के ढांचे से जुड़ा हुआ होता है। दूसरा मोटा तार आधार केंद्र पर धातु की नोक से जुड़ा होता है। बल्ब के आधार पर धातु का ढांचा तथा धातु की नोक बल्ब के दो टर्मिनल हैं। ये दो टर्मिनल इस प्रकार लगाए जाते हैं कि ये एक दूसरे को छुए ना, एक दूसरे को ना छुए। घरों में उपयोग होने वाले विद्युत बल्बों की भी ऐसी ही संरचना हो, होती है। इस प्रकार विद्युत सेल तथा विद्युत बल्ब दोनों में ही दो दो टर्मिनल होते हैं। इनमें ये दो टर्मिनल क्यों होते हैं? चेतावनी, विद्युत सेल के दो टर्मिनलों से जुड़े तारों के स्विच स्विच तथा बल्ब जैसी युक्तियों के बीच जोड़े बिना आपस में कदापि कदापि ना मिलाएँ। यदि आप ऐसा करेंगे तो विद्युत सेल की रासायनिक पदार्थ बड़ी तेजी से खर्च हो जाएगी और सेल कार्य करना बंद कर देगा। विद्युत सेल से जुड़ा हुआ बल्ब, आइए विद्युत सेल का उपयोग करके एक बल्ब को दीप्तिमान करने का प्रयास करते हैं। ऐसा हम किस प्रकार करते हैं? एक एक्सपेरिमेंट टू, विभिन्न रंगों के अलग अलग रंगों के प्लास्टिक का आवरण चढ़े विद्युत तार के चार टुकड़े लीजिए। प्रत्येक तार के टुकड़े के दोनों सिरों से प्लास्टिक आवरण को हटा दीजिए। इस प्रकार दोनों सिरों पर धातु का तार अनावरित हो जाएगा। दो तारों के अनावरित भागों को विद्युत सेल तथा दूसरी दूसरे दो को बल्ब से बल्ब से जोड़िए। बल्ब के साथ तारों को जोड़ने के लिए आप विद्युत रोधी टेप बिजली के मिस्त्रियों द्वारा उपयोग की जाने वाली और सेल के लिए और सेल के लिए रबड़ बैंड या टेप का उपयोग कर सकते हैं। अब बल्ब तथा विद्युत सेल की अलग अलग छाव भिन्न भिन्न ढंगों से जोड़िए, जैसा कि चित्र में दर्शाया गया। आप प्रत्येक व्यवस्था में प्रत्येक व्यवस्था में देखिए कि बल्ब दीप्त है या नहीं। प्रत्येक व्यवस्था के लिए हाँ या ना लिखिए। अब उन व्यवस्थाओं को ध्यानपूर्वक देखिए जिनमें बल्ब दीप्त होता है। इन व्यवस्थाओं की तुलना दूसरी व्यवस्थाओं से कीजिए जिनमें बल्ब दीप्त नहीं होता है। क्या आप इस अंतर का कारण ज्ञात कर सकते हैं? चित्र में विद्युत सेल की एक टर्मिनल से प्रारंभ करके अपनी पेंसिल की नोक को तार के अनुदिश बल्ब तक लाइए। अब बल्ब के दूसरे टर्मिनल से प्रारंभ करके विद्युत सेल से जुड़े दूसरे तार के अनुदिश पेंसिल की नोक को लाइए। इस कार्य को चित्र की तरह शेष व्यवस्थाओं के लिए दोहराइए। क्या उन व्यवस्थाओं में बल्ब दीप्त होता है जिनमें जिनमें सेल के एक टर्मिनल से वापस दूसरे टर्मिनल तक पहुंचाने में पेंसिल को ऊपर उठाना पड़ता है? विद्युत परिपथ क्रियाकलाप विद्युत परिपथ। एक्सपेरिमेंट टू में आपने विद्युत सेल के एक टर्मिनल को तार द्वारा बल्ब से होते हुए विद्युत सेल के दूसरे टर्मिनल से जोड़ा है। ध्यान दीजिए कि ध्यान दीजिए कि चित्र की व्यवस्थाओं से विद्युत सेल के दो टर्मिनल बल्ब के दो टर्मिनल से जोड़े गए हैं। इस प्रकार की व्यवस्था विद्युत परिपथ का एक एक उदाहरण है। विद्युत परिपथ विद्युत सेल के दो टर्मिनल के बीच विद्युत प्रभाव विद्युत धारा के संपूर्ण पथ को दर्शाता है। बल्ब केवल तभी दीप्त होता है जब परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित होती है। किसी विद्युत परिपथ में दर्शाए गए अनुसार विद्युत धारा की दिशा विद्युत सेल के प्लस टर्मिनल से माइनस टर्मिनल की ओर होती है। जब बल्ब के टर्मिनल को तार के द्वारा विद्युत सेल के टर्मिनल से जोड़ा जाता है, तब बल्ब के तंतु से होकर विद्युत धारा प्रवाहित होती है यह बल्ब को दीप्तिमान करती है। कभी कभी विद्युत बल्ब विद्युत सेल से जुड़ने, जुड़े होने पर भी दीप्त नहीं होती, दीप्त नहीं होता। ऐसा बल्ब के फ्यूज होने के कारण हो सकता है। फ्यूज बल्ब को ध्यानपूर्वक देखिए, क्या इसका तंतु अक्षुण्ण है? विद्युत बल्ब कई कारणों से फ्यूज हो सकता है। इनमें से एक कारण है बल्ब के तंतु का खंडित होना। बल्ब का तंतु तो खंडित तंतु खंडित होने के कारण विद्युत सेल के टर्मिनल के बीच टर्मिनल के बीच विद्युत धारा का परिपथ टूट जाता है। इसलिए फ्यूज बल्ब के तंतु से विद्युत धारा प्रवाहित न होने के कारण यह दीप्तिमान नहीं होता। क्या आप आप यह बता बात कर सकते हैं कि चित्र में A B C D E में आपके प्रयास करने पर भी बल्ब दीप्तिमान क्यों नहीं होता? अब हमें ज्ञात है कि विद्युत सेल का उपयोग कर बल्ब को दीप्तिमान कैसे किया जाता है। क्या आप अपने लिए एक टॉर्च पसंद टॉर्च बनाना पसंद करेंगे? एक्सपेरिमेंट थ्री, एक टॉर्च बल्ब तथा तार का एक टुकड़ा लीजिए। पहले की तरह तार के दोनों सिरों से प्लास्टिक आवरण को हटाइए। चित्र में दर्शाए अनुसार तार के एक सिरे को बल्ब के धातु के ढांचे के चारों ओर लपेटिए। तार के दूसरे सिरे को रबड़ बैंड की सहायता से विद्युत सेल के ऋणात्मक टर्मिनल से जोड़िए। अब बल्ब के आधार के नोक अर्थात इसके टर्मिनल को विद्युत सेल के धनात्मक टर्मिनल पर रखिए। क्या बल्ब दीप्तिमान होता है? अब बल्ब को विद्युत सेल विद्युत सेल के टर्मिनल से हटाइए। क्या आप, क्या बल्ब अभी भी प्रकाशित है? क्या यह टॉर्च को ऑन व ऑफ करने के लिए के समान नहीं है? विद्युत स्विच विद्युत स्विच घर में तैयार की गई टॉर्च को ऑन अथवा ऑफ करने में विद्युत बल्ब को विद्युत सेल की नोक से स्पर्श कराते अथवा हटाते हैं। यह एक साधारण विद्युत स्विच था जिस इसे उपयोग करना सुविधाजनक नहीं है। हम अपने उपयोग के लिए दूसरा सरल एवं सुविधाजनक स्विच बना सकते हैं। एक्सपेरिमेंट फोर, आप दो ड्राइविंग पिन, एक सुरक्षा पिन या पेपर क्लिप, दो तार तथा थर्मोकोल या लकड़ी के बोर्ड से एक विद्युत स्विच तैयार कर सकते हैं। सुरक्षा पिन की की रिंग में एक ड्राइविंग पिन लगाकर इसे थर्मोकोल सेट पर गाड़ दीजिए, जैसा कि फिगर में दिखाया गया है। यह सुनिश्चित कीजिए कि सुरक्षा पिन आसानी से घूम सके। अब दूसरी ड्राइविंग पिन को थर्मोकोल सेट पर इस तरह लगाइए कि सुरक्षा पिन का स्वतंत्र सिरा इसे स्पर्श कर सके। इस प्रकार जुड़ा हुआ सुरक्षा पिन इस क्रियाकलाप में आपका स्विच होगा। अब विद्युत सेल बल्ब तथा स्विच को चित्र में दर्शाए अनुसार जोड़कर परिपथ को पूरा कीजिए। सुरक्षा पिन को इस तरह घुमाए कि उसका स्वतंत्र सिरा दूसरे ड्राइविंग पिन को छुए। आप क्या देखते हैं? अब सुरक्षा पिन को ड्राइविंग पिन से हटाइए। क्या बल्ब अब भी जलता रहता है? जब सुरक्षा पिन, जब सुरक्षा पिन दोनों ड्राइविंग पिनों से स्पर्श करता है तब वह दोनों ड्राइविंग पिनों के बीच के रिक्त स्थान को भरता है। तब इसी स्थिति में स्विच को ऑन कहते हैं, ऑन कहते हैं। क्योंकि सुरक्षा पिन का पदार्थ विद्युत धारा को अपने से प्रभावित होने देता है, अतः विद्युत परिपथ पूरा हो जाता है। इस तरह बल्ब दीप्तिमान होता है। इसके विपरीत जब सुरक्षा पिन दूसरी ड्राइविंग पिन से स्पर्श नहीं करती तो विद्युत बल्ब दीप्तिमान नहीं होता। इस तरह ड्राइविंग पिनों के बीच का रिक्त स्थान बंद नहीं होता तथा परिपथ पूरी पूरा नहीं होता। इस दशा स्थिति में स्विच ऑफ कहलाता है, जैसा कि चित्र में दर्शाया गया। स्विच एक सरल युक्ति है जो परिपथ को जोड़ा या तोड़ सकती है, जोड़ या तोड़ सकती है। घरों में स्विच का उपयोग बल्ब को दीप्तिमान करने तथा अन्य युक्ति को चलाने के लिए कराते हैं, के लिए करते हैं। यद्यपि घरों में उपयोग होने वाले स्विच इसी सिद्धांत पर कार्य करते हैं, पर उनके डिजाइन जटिल होते हैं। विद्युत चालक तथा विद्युत विद्युत चालक तथा विद्युत रोधक अपने हमने अपने सभी क्रियाकलापों में, सभी एक्सपेरिमेंट में परिपथ को पूरा करने के लिए धातु के तार उपयोग किए थे। मान लीजिए परिपथ बनाने के लिए धातु के तारों के स्थान पर स्थान पर हम सूती सूती धागे का उपयोग करते हैं। क्या आप सोचते हैं इस व्यवस्था में भी बल्ब दीप्तिमान होगा? विद्युत धारा के प्रभाव के लिए परिपथ में किस प्रकार के पदार्थों का उपयोग किया जा सकता है? आइए इसका पता लगाते हैं। एक्सपेरिमेंट फाइव एक्सपेरिमेंट फोर के लिए प्रयुक्त विद्युत परिपथ से स्विच को अलग कीजिए। ऐसा करने से आपको चित्र में, चित्र के अनुसार दो स्वतंत्र तारों के सिरे मिल जाएँगे। इन तारों के दोनों सिरों को एक दूसरे के समीप लाइए ताकि ये एक दूसरे को स्पर्श करें। क्या बल्ब जल उठता है? जल उठता है। अब आप इस व्यवस्था को पदार्थों के परीक्षण के लिए प्रयोग में ला सकते हैं कि ये विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं अथवा नहीं। जाँच करने के लिए अलग-अलग प्रकार के पदार्थ जैसे पदार्थों जैसे सिक्के, कॉर्क, रबड़, कांच, चाबियां, पिन, प्लास्टिक का स्केल, लकड़ी का गुटका, एल्यूमीनियम की पत्ती, मोमबत्ती, सिलाई मशीन की सुई, थर्माकोल, कागज तथा पेंसिल की लिड आदि एकत्रित कीजिए। चालक परिक्षेत्र के तारों के स्वतंत्र सिरों को प्रत्येक नमूने से बारी-बारी से स्पर्श कीजिए। ध्यान रखें कि दोनों तार एक दूसरे को स्पर्श ना करें। क्या हर बार बल्ब जलता है? आप क्या पाते हैं? परीक्षण के लिए उपयोग किए गए कुछ पदार्थों से तारों को स्वतंत्र सिरे लगाने पर बल्ब दीप्तिमान नहीं होता। इसका अर्थ यह है कि ये पदार्थ विद्युत धारा को अपने अंदर से प्रभावित नहीं होने देते। इसके विपरीत बल्ब के जलने से यह पता चलता है कि कुछ पदार्थ अपने अंदर से विद्युत धारा का प्रभाव होने देते हैं। जो पदार्थ विद्युत धारा का प्रभाव होने देते हैं वे विद्युत चालक हैं। विद्युत रोधक अपने अंदर से विद्युत धारा को प्रभावित नहीं होने देते, सारणी की सहायता से उन पदार्थों के नाम बताइए जो विद्युत चालक है और उन्हें पदार्थों के जो विद्युत रोधक है। विद्युत चालक, विद्युत रोधक, आप, आपने क्या निष्कर्ष निकालता है? आपने क्या निष्कर्ष निकालता निकाला है? कौन से पदार्थ विद्युत चालक है और कौन से विद्युत रोधक? अध्याय फोर के उन पदार्थों को स्मरण करें जो चमकदार होते हैं। क्या वे विद्युत चालक हैं? अब आप आसानी से समझ सकते हैं कि तारों को बनाने के लिए तांबा, एल्युमिनियम तथा अन्य धातु क्यों प्रयुक्त की जाती है। आइए एक्सपेरिमेंट फोर को स्मरण करें, जिसमें हमने स्विच के साथ एक परिपथ बनाया था। जब स्विच खुली स्थिति में था, तब क्या दो ड्राइविंग पिन थर्मोकोल सीट से जुड़े हुए नहीं थे? परंतु आप जानते हैं कि थर्मोकोल एक विद्युत रोधक है। रिक्त स्थान में जब वायु होती है, तब क्या होता है? चूँकि स्विच के दो ड्राइविंग पिन के बीच में जब केवल वायु थी तो बल्ब दीप्तिमान नहीं होता। इसका तात्पर्य है कि वायु भी विद्युत रोधक है। विद्युत चालक तथा विद्युत रोधक हमारे लिए समान रूप से महत्वपूर्ण है। स्विच विद्युत प्लग सॉकेट सुचालक पदार्थों से बनाए जाते हैं। दूसरी ओर विद्युत विद्युत तारों प्लग के ऊपर ऊपर के भाग स्विच तथा विद्युत उपकरणों के अन्य भाग जिन्हें लोग स्पर्श कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए रबड़ तथा प्लास्टिक का उपयोग होता है। चेतावनी, आपका शरीर का, आपका शरीर विद्युत का बहुत अच्छा चालक है, अतः विद्युत उपकरणों का उपयोग करते समय सावधानी बरतिए।